लोग मजबूर हो रहे हैं गंदगी में से निकलने को और हैने को ग्राम परधान पर लगाया सपाई ना कराने का आरूप कोरोना नामक भयानक वाइरस के चलते हुए देश में हर जगा कोरोना संक्रमित निकल रहे हैं और हर जगा शाशन पर शाशन के द्वारा तरह तरह के इंतिजाम किये जा रहे हैं और साफ सफाई पर विशेश देहन दिया जा रहे हैं लेकिन कुछ ग्राम परधान अपनी मनमा करने को तारू है जनपत्मत्रा के कजबा शेरगण में इस्तित महला तेली पाड़ा और माली पाड़ा में भारी गंदगी का अमबाल लगा हुआ है और दो दिन पहले इस महले से एक कोरोना पॉजिटिव मरीज भी निकल चुका है लेकिन फिर भी सफाई करमचारी महले में न के प्रतिनिती पकरुद्दीन से शिकायत की है लेकिन फिर भी कोई सुनवाई नहीं हो पा रही है और हमारे दोनों ही धर्मों के प्रमक्तिवार बक्राइद और रक्षाबंदन आ रहे हैं फिर भी हम गंदगी में रहने को और निकलने को मजबूर हो रहे हैं महले एक मात्र अच्छा है यहां पूरा महला उससे पीने के लिए पानी भरता है वह एंड़ पंप भी गंदगी से चारो तरफ से अटा पड़ा है और यह रास्ता कजबे के में बाजार के लिए जाता है कई बार यहां बच्चे और महिलाएं भी गंदगी में गिरकर चोटिल हो चुकी है ऐसा है घार यहां सफाय होने चाहिये तरह है तैक हम सलोने है इसलिए हम बोलते हैं कि यहां शफाई होने चाहिए तो इसके बारे में आपने किसी ग्राम प्रदान या किसी सफाई करमचारी से अवगत नहीं करा आई है अजी कहते हैं कोई सफाई करमचारी नहीं आता है यह कौन सा मौला है यह तेली पाड़ा माली पाड़ा चेडगर